कभी भी वेक्ति का जीवन एक जैसा नहीं चलता हैं, कभी उसके जीवन में कभी दूख होता हैं तो कभी सूख, मनुश्य का जीवन उतार चड़ाव से बरा होता हैं, हमारे आने वाले जीवन में क्या होगा हमें यह जानकारी भी नहीं होती हैं, परन्तु कई बार हमें आने में जीवन में अश्यूब यहां श्यूब होने के संकीत जरूर मिल जाते हैं लेकिन हम उन पर दियान नहीं दे पाते हैं हमारे जीवन में कहँआरे आसपास ऐसी गटनाए होती हैं जिने हम बहुत ही आसानी से उन संकेत के बारे में जान सकते हैं सास्त्र के अनुसार कई बार जानवर भी हमें कुछ ऐसे संकेत देते हैं जिसे हम अपने साथ अच्छे या बूरे होने का अंदिसा लगा सकते हैं तो आईए जानते हैं कि जानवर के किस संकेत का क्या होता है मतलब पहला है बिल्ली सास्त्र के अनुसार बिल्ली के पास चट्टी इंदरियां होती है जिसके कारण उन्हें कोई भी आने वाले विपत्ती का पता लग जाता है तो यदि बिल्ली आपके घर को चोड़ कर जाने लगे तो समझ ले कि आप पर कोई बड़ी विपत्ती या समस्या आ सकती है दूसरा है गोड़ा सास्त्र के अनुसार गोड़ा शुबता का प्रतिक होता है लेकिन का जाता है कि आपको गोड़ा दिखा है और आपने सबसे पहले गोड़े की पूछ देखी है तो यह अशुब माना जाता है गोडे की पुच देखना मतलब असफलता दर्शाता है वहीं गोडे की मस्तक पर नजर पढ़ना शुब होता है यानि यह आपकी तरक्की को दर्शाता है थैंक यू